बच्चों, हम अध्ययन कर रहे हैं चैप्टर एट, महिलाएँ जाति एवं सुधार का। इस चैप्टर में बताया गया है कि परंपरागत भारतीय समाज में विभिन्न भिन्नताएँ थी। महिलाओं के साथ भेदभावपूर्ण व्यवहार किया जाता था। जातिगत आधार पर भी भारतीय समाज विभिन्न भागों में बटा हुआ था। चैप्टर के फर्स्ट वीडियो के तहत हमने देखा कि किस तरह से विभिन्न समाज सुधारक व संगठन महिलाओं की सामाजिक स्थिति में सुधार के लिए आगे आते हैं, विभिन्न प्रकार के महिला विद्यालय की स्थापना की जाती है और महिला सशक्तिकरण के प्रयास किए जाते हैं। आज के वीडियो में हम अध्ययन करेंगे कि ये जो परंपरागत जातीय संरचना थी, जिसमें दलित वर्ग जिन्हें कि अछूत कहकर संबोधित किया जाता था, उनके साथ जो भेदभावपूर्ण व्यवहार किया जा रहा था, उसके विरोध में किस तरह से समाज सुधारक आगे आते हैं और समाज की स्थिति में सुधार के लिए प्रयास करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कुछ ऐसे संगठनों की जिन्होंने जातिगत भेदभाव के खिलाफ आवाज़ उठाई। तो इनमें सबसे प्रमुख नाम आता है प्रार्थना समाज का। प्रार्थना समाज जिसकी स्थापना बम्बई में हुई, आत्माराम पांडुरंग, साथ ही महादेव गोविंद रानाडे के द्वारा इसके स्थापना की गई थी। तो प्रार्थना समाज व परमहंस मंडली जैसी संस्थाओं ने जाति के आधार पर जो ये भेदभाव किया जा रहा था समाज में, इसके उन्मूलन के, इसकी रोकथाम के प्रयास किए। परमहंस मंडली 1840 में बम्बई में गठित की गई थी। जब हम समाज सुधारकों की बात करते हैं तो उनमें राजा राम मोहन राय का नाम प्रमुखता से लिया जाता है। हम देख चुके हैं किस तरह से इन्होंने सती प्रथा पर रोक लगाने के लिए कार्य किया था और फिर सती प्रथा निरोधक अधिनियम भी इन्हीं के प्रयासों से पारित हुआ था। पिछले वीडियो में हमने जानकारी प्राप्त की थी। साथ में हमने ये भी देखा था कि राजा राम मोहन राय जो परंपरागत धार्मिक ग्रंथ थे उनका सहारा लेकर के सामाजिक कुरीतियों पर कटाक्ष करते थे, क्योंकि जो धार्मिक ग्रंथ हैं उनका प्रभाव आम जनता पर बहुत ज़्यादा था। तो यहाँ पर भी राजा राम मोहन राय ने जाति व्यवस्था की आलोचना, हमने पढ़ा था कि किस तरह से ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र चार भागों में समाज विभक्त था, जिसमें ब्राह्मण और क्षत्रिय स्वयं को स्वर्ण जाति कहकर संबोधित करते थे। उसके बाद इसी क्रम में किसका स्थान आता था? व्यापार वाणिज्य करने वाली यानी वैश्य जाति का स्थान आता था और सबसे नीचे माना जाता था शूद्रों को, जिन्हें अछूत कह करके अछूत कह करके संबोधित किया जाता था और उनके साथ भेदभावपूर्ण व्यवहार किया जाता था। हमने देखा कि किस तरह से सार्वजनिक स्थल पर उनके जाने की मनाही होती थी, मंदिरों में प्रवेश करने की अनुमति नहीं होती थी, न ही वो सार्वजनिक स्थान से जल आदि प्राप्त कर सकते थे। तो ये जो भेदभाव किया जाता जा रहा था जाति के आधार पे, तो इसकी राजा राम मोहन राय ने आलोचना की और आलोचना करने के लिए उन्होंने सहारा लिया एक पुराने बौद्ध ग्रंथ का। और इस पुराने बौद्ध ग्रंथ का अनुवाद करते हुए उन्होंने ये कहा कि कहीं नहीं बताया गया है कि जो जाति व्यवस्था के आधार पर जो ये अपमानजनक व्यवहार किया जा रहा है दलितों के साथ, ये तर्कसंगत है।
इसी तरह से हम देखते हैं कि 19वीं सदी में नए नए विचार उत्पन्न होने लग गए थे। हमने देखा साहित्य मार्केट में, बाजार में खूब आ रहा था, लोगों के विचार विकसित हो रहे थे, समाज की कुरीतियों पर विचार विमर्श, वाद विवाद होने लग गए थे। तो इसी क्रम में हमने देखा कि ईसाई मिशनरीज भी भारत में आ गए थे, ईसाई प्रचारक भी अपने धर्म का प्रचार प्रसार करने के लिए आए थे। लेकिन जो ईसाई प्रचारक आए, इनका एक सकारात्मक, हम कहें सकारात्मक प्रभाव पड़ा इन दलितों के ऊपर, क्योंकि इन ईसाई प्रचारकों ने आदिवासी समुदाय और जो ये निचली जाति के बच्चे थे इनको शिक्षित करने के लिए विद्यालयों की स्थापना की। यानी अब तक क्या व्यवहार हो रहा था कि दलितों को विद्यालय में प्रवेश करने की अनुमति नहीं थी। ज़्यादा इनके द्वारा अगर मांग की जाती तो इनको कक्षा कक्ष के बाहर बैठ करके ही सबक सुनने की अनुमति होती थी, या और यहाँ तक कि जो आम जो पानी पीने की जगह होती थी विद्यालय में, वहाँ पर भी इनको जाने की अनुमति नहीं होती थी। तो ऐसी स्थिति में जो ईसाई प्रचारकों ने निचली जातियों के बच्चों के लिए स्कूल खोले तो इनको बहुत इसका फ़ायदा हुआ। 19वीं सदी में ही हम देखते हैं कि और परिवर्तन होने लगे। अब ये जो गांव के दबी कुचली जातियां थी, जो निम्न जातियां थी, वो अब काम के बहाने गांव से बाहर जाने लगे, क्योंकि उनको जो दैनिक, जो दिन भर का अपमानजनक व्यवहार सहन करना पड़ता था गांव के अंदर स्वर्ण जातियों का, जमींदारों का, ये लोग उससे मुक्ति पाना चाहते थे और इसी मुक्ति के क्रम में वो शहरों की तरफ पलायन करने लग गए और शहरों में उन्होंने काम की तलाश करना शुरू कर दिया। और हम देखते हैं कि कई ऐसे कारखाने खुले, इसके अलावा नगर पालिका में भी कई नौकरी निकली शहरों में मजदूर वर्ग के लिए, तो ये लोग वहाँ जाकर कार्य करने लग गए। यहाँ पे देखिए राजा राममोहन राय जी को बताया गया है। आगे भी हम इनके प्रयास पढ़ेंगे, इनके कार्य पढ़ेंगे कि किस तरह से इन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की और समाज सुधार के लिए कार्य किए। तो हमने क्या देखा कि अब गांव से शहरों की तरफ और दूसरे देशों की तरफ पलायन करने लग गई जो ये निचली जातियां थी, जिनके साथ बहुत ही अपमानजनक असामान्य व्यवहार किया जाता था, अछूत कहकर इनको संबोधित किया जाता था, क्योंकि ये साफ सफाई वाले कामों से जुड़ी हुई थी। तो इन्होंने शहरों में कारखानों और नगर पालिकाओं में जो काम निकलते थे, जैसे कि हाँ, कुली का काम करना शुरू कर दिया, कहीं पर निर्माण कार्य चल रहा है, भवन बन रहा है, सड़क का निर्माण कार्य चल रहा है, नालियाँ खुदवाई जा रही हैं, तो इनमें इन्होंने काम करना शुरू कर दिया। कुछ लोगों ने तो असम, मॉरिशस, त्रिनिदाद और इंडोनेशिया आदि जगह पे जो बागान थे, इन बागानों में काम करना शुरू कर दिया। इन बागानों में काम करने के लिए चले गए। और भी कई अवसर निकलने लग गए, जैसे हम देखते हैं कि सेना, सेना में भी नई नौकरियां इनको प्राप्त हुई। जो अछूत माना जाता था महार समुदाय, अंबेडकर जी भी इस समुदाय से संबंध रखते थे, है ना। भीमराव अंबेडकर जी का नाम आपको याद होगा, भारतीय संविधान के जो पिता कहलाते हैं। तो अछूत माने गए महार समुदाय के व्यक्तियों के लिए सेना में अलग से महार रेजिमेंट में उनको नौकरी दी गई।
इसी तरह से ये बताया गया है कि दलित आंदोलन के नेता बी आर अंबेडकर के पिता एक सैनिक स्कूल में ही पढ़ाते थे। हम क्या देख रहे हैं? हमने फ़र्स्ट वीडियो में जैसे देखा कि महिलाओं की स्थिति में सुधार करने के लिए धीरे धीरे जो प्रयास किए जा रहे हैं, कार्मिक जो प्रयास किए जा रहे हैं, ठीक उसी तरह से जाति के आधार पर स्वर्ण जातियाँ जो निचली जातियों के साथ भेदभावपूर्ण व्यवहार कर रही है, उसके विरोध में आवाज़ उठने शुरू हो गए, जिसमें हमने देखा कि किस तरह से विभिन्न संगठन आ रहे हैं, राजा राममोहन राय जी उनका विरोध कर रहे हैं, आत्मीय सभा के द्वारा विरोध किया जा रहा है। इसी के साथ ही ईसाई मिशनरीज के जो प्रचारक आए हैं, ईसाई मिशनरीज जो आए हैं, ईसाई प्रचारक जो आ रहे हैं, उनके द्वारा जो विद्यालय की स्थापना की गई है, तो इन विद्यालयों से निचली जातियों के विद्यार्थियों को लाभ होने लग गया, इनको काम के भी नए अवसर प्राप्त होने लगे। यहाँ देखिए कुछ उदाहरणों के माध्यम से बताया गया है। एक कुली जहाज को दिखाया गया है, आप स्पष्ट देख पा रहे होंगे, एक कुली जहाज बताया गया है। इस जहाज का नाम है जॉन एलन। तो जॉन एलन नामक इस कुली जहाज के द्वारा भारतीय मजदूरों को ले जाया जाता था। कहाँ पर? मॉरिशस में, एक अफ्रीकी देश है मॉरिशस, तो वहाँ पर ले जाया जाता था, जहाँ हालाँकि उन्हें कई तरह के कठोर कार्य करने पड़ते थे और अमानवीय यातनाएं भी सहनी पड़ती थी, लेकिन इसके बावजूद भी उन्होंने इन बागानों में, इन जगहों पर काम करना चुना। क्यों चुना? मैं पहले बता चुकी हूँ, क्योंकि वो गांव के माहौल से उनके साथ जो स्वर्ण जातियों के द्वारा अपमानजनक व्यवहार किया जा रहा था, भेदभावपूर्ण व्यवहार किया जा रहा था, उससे वो परेशान हो चुके थे। जो मानसिक प्रताड़ना उन्हें मिल रही थी, तो उससे बेहतर उन्हें लगा कि ये यहाँ आकर कार्य करें। इसी तरह से यहाँ देखिए जूते बनाने वाले मंदिगा समुदाय को बताया गया है। एक्चुअल में उस समय चमड़ा का जो कार्य करते थे उन लोगों को भी बहुत ही हेय दृष्टि से देखा जाता था, क्योंकि चमड़ा प्राप्त करना फिर उसका शुद्धिकरण करना, इसको बहुत ही अशुद्ध कार्य माना जाता था। तो यहाँ पर एक उदाहरण बताया गया है मंदिगा समुदाय का। तो आंध्र प्रदेश का मंदिगा एक प्रमुख अछूत जाति रही है, क्योंकि यह पशुओं के शव को साफ करने, उनसे जूते चप्पल बनाने का कार्य करने में माहिर थी। हालांकि प्रथम विश्व युद्ध जो कि 1914 से 1918 के बीच में लड़ा गया, उस दौरान हम देखते हैं कि जब जूतों की मांग बढ़ी है ना, तो उस दौरान इन चमड़े का, जूतों का कार्य करने वाले लोगों को बहुत ज़्यादा फायदा हुआ। लेकिन ये कुछ उदाहरण बता रखे हैं कि ये कुछ ऐसी जातियां थी जो इस तरह के कार्य करती थी, उनको अछूत माना जाता था और उनको बहुत ही निम्न दृष्टि का समझा जाता था। यहाँ पर एक और समुदाय बताया गया है, गुजरात के दुबला समुदाय के लोग बताए गए हैं कि यहाँ पर इनको आम की जो ढेरी है, ये देखिए यहाँ पे आम की ढेरी धोते हुए इनको दिखाया गया है। और ये भी जो स्वर्ण समुदाय के लोग थे, स्वर्ण समुदाय समझ गए होंगे, जो उचली जातियाँ लोग जो कहते थे कि हम ऊंची जाति के लोग हैं, निम्न जाति के लोग हैं, तो ये लोग भी स्वर्ण जमींदारों के यहाँ पर कार्य करते थे। तो इनकी सामाजिक स्थिति अच्छी नहीं थी।
इनको शिक्षा के अवसर, स्वास्थ्य के अवसर, ये तो बहुत दूर की बात है, ये सुविधाएँ तो, बल्कि आम सार्वजनिक स्थल पर जाने की भी अनुमति नहीं थी। तो इसी क्रम में हम देखते हैं कि 19वीं सदी के प्रारंभ में तो प्रयास हुए हुए, जैसे जैसे 19वीं सदी खत्म होने लगी तो 19वीं सदी के उत्तरार्ध में और ज़्यादा आंदोलन होने लगे और जो गैर ब्राह्मण जातियाँ थी, अभी तक तो निचली जाति के लोग ही संगठित होकर विरोध कर रहे थे, अब जो जातियाँ गैर ब्राह्मण, ब्राह्मण नहीं थी, जो गैर ब्राह्मण जातियाँ थी, उन लोगों ने भी ये जो जाति के आधार पर भेदभाव था इसके खिलाफ आवाज़ उठानी शुरू की और सामाजिक समानता और सामाजिक न्याय की मांग करना शुरू कर दिया। जिसमें हम देखते हैं घासीदास जी का नाम मुख्यता से लिया जाता है। तो घासीदास जी ने एक आंदोलन चलाया, याद रखना है, घासीदास जी ने सतनामी आंदोलन चलाया और सतनामी आंदोलन के माध्यम से ऐसी जातियां भी देखी थी ना हमें जो चमड़े के काम करने वाले समुदाय थे, तो इन्होंने चमड़े के काम करने वाले लोगों को संगठित किया और उनकी सामाजिक स्थिति में सुधार करने के लिए प्रयास किया और इसके लिए एक आंदोलन चलाया, सतनामी आंदोलन। तो सतनामी आंदोलन किसने चलाया? गुरु घासीदास जी ने। इसी तरह से हम देखते हैं पूर्वी बंगाल में हरिदास ठाकुर जी का नाम प्रमुखता से लिया जाता है। हरिदास ठाकुर जी ने जो चांडाल काश्तकार थे, तो ये भी निम्न जाति के ही माने जाते थे, तो चांडाल काश्तकारों के साथ काम किया और उनकी बेहतरी के लिए प्रयास किए। इन्होंने जो ब्राह्मणवादी ग्रंथ थे उन पर सवाल उठाए कि ये ग्रंथ हैं, ये जाति व्यवस्था का समर्थन करते हैं, इसलिए ऐसे ग्रंथों का विरोध किया जाना चाहिए और उन्होंने जाति व्यवस्था का विरोध किया। तो यहाँ हमने प्रमुख नाम देखे घासीदास जी के साथ साथ ही हरिदास जी का। इसी क्रम में हम देखते हैं मुख्यतः से नाम लिया जाता है श्री नारायण गुरु जी का। तो वर्तमान में जो केरल का क्षेत्र है तो वहाँ पर इझावा जाति के नारायण गुरु थे, तो इन्होंने भी जाति की भिन्नता के आधार पर जो लोगों से भेदभाव किया जाता था उसको विरोध किया। इन्होंने कहा कि आखिर में है तो सभी मानव ना, तो मानवता का मानवता में किस तरह का भेदभाव हो सकता है। और इसके लिए उन्होंने एक प्रमुख कथन दिया, औरु जाति औरु मतम औरु देवम मनुष्यानु, कि मानवता की एक ही जाति है, एक ही धर्म है और एक ही ईश्वर है, इसलिए पूरी जो मानव जाति है उसके साथ एक जैसा व्यवहार किया जाना चाहिए। तो इस तरह से हमने देखा कि महत्वपूर्ण जो संत हैं वो भी आगे आने लग गए। और जितने भी निम्न जाति के थे उनमें जो सबसे कद्दावर थे नेता, उनमें नाम लिया जाता है प्रमुखता से, हम इनको पढ़ चुके हैं महिला सशक्तिकरण के, के जब हमने पार्ट फर्स्ट का हमारा वीडियो पढ़ा था कि किस तरह से इन्होंने अपनी पत्नी सावित्रीबाई फूले को भी शिक्षित किया, वो प्रथम महिला शिक्षिका बनी भारत की, और इन्होंने महिला बाल जो विद्यालय थे उनकी भी स्थापना की। तो ज्योतिराव फूले जी का नाम बहुत ही सम्मान के साथ लिया जाता है भारतीय समाज सुधारकों में। तो 1827 में जन्मे ज्योतिराव फूले ने ईसाई प्रचारकों द्वारा जो स्कूल खोले थे, विद्यालय खोले थे, अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया कि ईसाई जो मिशनरीज आए थे उनके द्वारा विद्यालय खोले गए थे, तो ज्योतिबा फूले ने भी उन्हीं विद्यालयों में शिक्षा ग्रहण की थी। और उन्होंने ब्राह्मणों के इस दावे पर खुलकर हमला किया कि ब्राह्मण ये कहते थे ना हम सर्वश्रेष्ठ हैं और ये लोग हीन हैं, तो इन्होंने ब्राह्मणों के इस दावे पर खुलकर हमला बोला कि वो आर्य होने के कारण औरों से श्रेष्ठ है।
ज्योतिराव फूले ने क्या कहा? उन्होंने कहा कि आर्य तो विदेशी थे, वे तो इस उपमहाद्वीप के थे ही नहीं, वो तो भारत में बाहर से आए हैं। और ये जिन्हें हीन कह रहे हैं ना, जिन्हें निम्न जाति कहकर संबोधित कर रहे हैं, वो हैं भारत के मूल निवासी। और जो ये स्वर्ण जाति के लोग जो खुद को आर्य होने का घमंड पाले बैठे हैं, ये तो मूल रूप से भारत के थे ही नहीं, बल्कि ये तो भारत से बाहर, भारत के बाहर से आए और यहाँ के मूल निवासियों को हराकर इन्होंने उनको पराधीन कर दिया, उनको हीनता की श्रेणी में रख दिया। ये देखिए, फूले ने कहा कि ऊंची जातियों का उनकी जमीन, उनकी सत्ता पर कोई अधिकार नहीं है, बल्कि यह धरती तो ये जिन्हें निम्न जाति कहते हैं उन लोगों की है। इसी के साथ ही फूले ने दावा किया कि आर्यों के आने से पहले यहाँ स्वर्ण युग हुआ करता था। यहाँ के जो योद्धा किसान थे वो जमीन जोतते थे और जो मराठा थे वो देहात पर निष्पक्ष तरीके से शासन करने का कार्य करते थे। तो इसीलिए ज्योतिराव फूले ने आह्वान किया सभी शूद्रों यानी श्रमिक जातियों से और अछूत जातियों से कि वो जातीय भेदभाव खत्म करने के लिए संगठित हो जाएं और संगठित होकर कार्य करें। तो इसी क्रम में हम देखते हैं ज्योतिराव फूले ने दो महत्वपूर्ण कार्य किए। एक तो उन्होंने एक संगठन स्थापित किया सत्यशोधक समाज, और सत्यशोधक समाज के द्वारा जातीय समानता के समर्थन में कार्य किया। तो याद रखना है आपको, ज्योतिराव फूले जी ने कौन से संगठन की स्थापना की, तो सत्यशोधक समाज की स्थापना की और जातीय समानता के लिए मुहिम चलाई। और इसी के साथ ही इन्होंने एक पुस्तक की रचना की अठारह सौ तिहत्तर में, और उस पुस्तक का नाम था, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, गुलामगिरी। और गुलामगिरी में इन्होंने क्या कहा, गुलामगिरी में इन्होंने अमेरिका में 10 साल पहले जो गृह युद्ध हुआ था, अठारह सौ तिहत्तर में बुक लिखी गई थी, तो उससे दस, लगभग लगभग 10 साल पहले अमेरिका में जो गृह युद्ध हुआ था, दास एक कुप्रथा थी उसको लेकर के, तो उसका चित्रण किया इन्होंने अपनी पुस्तक में। और उसके हवाले से जो भारत में दलितों के साथ बुरा व्यवहार हुआ था उसकी तुलना उन्होंने अमेरिका में दासों के साथ होने वाले बुरे व्यवहार से की। यानी इन्होंने जो जितना भी असमानता का व्यवहार हो रहा था, चाहे वो महिलाओं के साथ हो, दासों के साथ हो या फिर दलितों के साथ हो, उन सब का सामान्यीकरण करके ये बताने की कोशिश की कि असमानता का व्यवहार तो होना ही नहीं चाहिए। तो इन्होंने गुलामगिरी नामक एक किताब लिखी और उन सभी अमेरिकी अमेरिकियों को समर्पित की जिन्होंने गुलामों को मुक्ति दिलाने के लिए संघर्ष किया था। तो इस तरह से हम देखते हैं कि फूले ने भारत की निम्न जातियों को और अमेरिका में जो काले गुलामों की दुर्दशा थी उसको एक तरह से एक दूसरे से जोड़ दिया। समझ गए? इसको हम आगे और अच्छे से समझते हैं कि ये गुलाम गुलाम क्या थे। काले गुलाम और गोरे बागान मालिक। सत्रहवीं शताब्दी के आसपास जब यूरोपियन व्यापारी, खोजी व्यापारी पहली बार अफ्रीका पहुंचे तो अफ्रीका में उन्होंने क्या किया, दासों का व्यापार करना शुरू कर दिया। वो अफ्रीका से काले लोगों को पकड़ करके अमेरिका लाने लग गए और अमेरिका के जो गोरे बागान मालिक थे उनको बेचने लग गए। तो अमेरिका का जो दक्षिणी भाग था, जो उत्तरी अमेरिका वो काफ़ी संपन्न था, लेकिन जो दक्षिणी संयुक्त राज्य अमेरिका में जो बागान स्थित थे कपास के और अन्य बागान, तो वो बागान मालिक इन दासों को खरीदने लगे और इन दासों के साथ बहुत ही अपमानजनक व्यवहार किया जाता था, इनको यातनाएं दी जाती थी। तो इसके विरोध में संगठित होकर यहाँ के लोगों ने विरोध किया और हम देखते हैं कि अब्राहम लिंकन को इसका श्रेय दिया जाता है कि उन्होंने अमेरिका से दास प्रथा को समाप्त किया।
तो श्वेत और अश्वेत बहुत सारे लोगों ने संगठित रूप से इस दास प्रथा का विरोध किया। 1861 से लेकर 1865 तक अमेरिका गृह युद्ध की आंच में जलता रहा, जो उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, तो वहाँ पर गृह युद्ध छिड़ गया और इसका कहीं ना कहीं एक कारण दास प्रथा भी थी। और फिर 1865 में इस दास प्रथा का वहाँ पर अंत हुआ। तो जो ज्योतिराव फूले जी हैं, उन्होंने अपनी पुस्तक गुलामगिरी में इसी जो दास प्रथा का हवाला देते हुए कहा है, अमेरिकी लोग जिन्होंने दास प्रथा की खात्मे के लिए संघर्ष किया, उनको वह पुस्तक समर्पित, समर्पित करते हुए बताया है कि अपमानजनक यातनापूर्ण जो व्यवहार है वो किसी के साथ भी नहीं किया जाना चाहिए। तो उन्होंने भारत में दलितों के साथ जो व्यवहार हो रहा था ना, उसको अमेरिका में दासों के साथ, इन काले जो गुलामों के साथ जो व्यवहार हो रहा था उसके साथ जोड़ा। यहाँ पे देखिए हमारी बुक में दिखाया गया है गुलामों की किस तरह से खरीद फरोख्त हुआ करती थी, जैसे बाजार में वस्तुएं बेची जाती हैं, ठीक है, इसी तरह से गुलामों को बेचा जाता था। अठारह सौ छप्पन का यह चित्र दिखा रखा है अमेरिका के दक्षिण कैरोलिना का। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं अंबेडकर जी की। अभी बात की थी हमने कि अंबेडकर जी के जो पिताजी थे उन्होंने महार रेजिमेंट में एक शिक्षक के रूप में नौकरी की थी। तो अंबेडकर जी ने मंदिरों में प्रवेश करने के लिए आंदोलन चलाया था, मंदिर प्रवेश आंदोलन, क्योंकि हमने देखा कि दलितों को मंदिरों में जाने की भी अनुमति नहीं थी, मंदिरों में प्रवेश करने की भी अनुमति नहीं थी। तो अंबेडकर एक महार परिवार में पैदा हुए और बहुत बच्चे थे तभी से ही उन्हें इन जातीय भेदभावों का सामना करना पड़ा। इवन वो विद्यालय में जब पढ़ाई अध्ययन करने के लिए गए तो विद्यालय में भी उनके साथ बहुत ही अपमानजनक भेदभावपूर्ण व्यवहार होता था। बाहर पढ़ करके उन्हें सबक सीखने होते थे। इसी के साथ ही पानी पीने की भी अनुमति नहीं थी जो सार्वजनिक स्थल था विद्यालय का। तो इस तरह के भेदभाव को सहन करते हुए, पूर्वाग्रह को सहन करते हुए वो बड़े हुए। हालांकि मेधावी थे, उनको स्कॉलरशिप मिली, अमेरिका में पढ़ने का मौका मिला और अमेरिका में जब उन्होंने उच्च शिक्षा प्राप्त की, उन्नीस सौ उन्नीस में वो भारत लौटे तो उनके दिमाग में वो कुप्रथा थी जिसका दंश उन्होंने झेला था अपने बचपन में। तो यहाँ पर आकर उन्होंने इस कुप्रथा, इस जातीय भेदभाव के खिलाफ संघर्ष करने का उन्होंने बीड़ा उठाया और समकालीन समाज में उच्च जो ये जातीय संरचना थी इस पर लिखना शुरू किया। इसी क्रम में उन्होंने 1927 में मंदिर प्रवेश आंदोलन चलाया, जिसमें महार जाति के लोगों ने, जो ये दलित कहलाने वाली महार जाति थी, इनके लोगों ने बहुत बड़ी संख्या में हिस्सा लिया और मंदिरों में प्रवेश किया। हम देखते हैं, याद रखना है आपको, 1927 से 1935 के बीच में ऐसे तीन मंदिर प्रवेश आंदोलन का सफलतापूर्वक अंबेडकर जी ने क्या किया, संचालन किया। हालांकि जो स्वर्ण जाति के जो महंत थे उनके द्वारा विरोध भी किया गया। यहाँ पे देखिए मंदिर, मदुरै मंदिर का प्रवेश द्वार बता रखा है, सत्रह सौ बानवे का ये चित्र दर्शाया गया है। यही बताने की कोशिश की गई है कि पहले इन प्रवेश द्वारों के आसपास भी दलित लोगों को आने की अनुमति नहीं थी और ऐसी स्थिति में अंबेडकर जी ने मंदिरों में दलितों का प्रवेश करवाया और इसके लिए मंदिर प्रवेश आंदोलन चलाया। क्यों चलाया? जिससे कि समाज में ये मैसेज जाए, समाज में ये संदेश जाए कि दलितों को भी बराबर ही अधिकार हैं।
इसी क्रम में हम देखते हैं रामास्वामी नायकर जी का नाम प्रमुखता से लिया जाता है। इन्होंने भी स्वाभिमान आंदोलन चलाया। हम बात कर रहे हैं उन महत्वपूर्ण नेताओं की जिन्होंने जातिगत जो कुप्रथा थी, हालाँकि आज भी कहीं ना कहीं ज़्यादा या थोड़े लेवल में हमें जाति की कुप्रथा देखने को मिलती है, लेकिन पहले जितनी ये जातीय कुप्रथा हमारे समाज में एक दंश थी, समाज के लिए अभिशाप थी, तो उस क्रम में इन सुधारकों ने महत्वपूर्ण योगदान दिया। तो रामास्वामी नायकर जी ये पेरियार के नाम से भी प्रसिद्ध थे। तो प्रारंभ में एक संन्यासी हुआ करते थे और इन्होंने संस्कृत शास्त्रों का गंभीरता से अध्ययन किया। बाद में वो कांग्रेस के सदस्य बने और कांग्रेस के जब ये सदस्य थे तो कांग्रेस में एक भोज का आयोजन किया गया था, तो ये भी गए उस भोज में शामिल हुए ये उस पार्टी में। लेकिन वहाँ पर जाति के आधार पर नेताओं के बैठने की व्यवस्था थी, तो ये देख करके नायकर जी को बहुत ही बुरा लगा और जातिगत भेदभाव को देख करके उन्होंने पार्टी छोड़ दी। और उन्होंने ये संकल्प लिया कि ये जो जातिगत भेदभाव है, इतनी महत्वपूर्ण पार्टी है वो भी जाति के आधार पे ऐसा कर रही है, तो इन्होंने ये बीड़ा उठाया कि हाँ, मैं इस जातिगत भेदभाव का विरोध करूंगा, इसके खिलाफ आंदोलन चलाऊंगा। तो इन्होंने अछूतों को इकट्ठा किया और उन्हें समझाया कि अपने स्वाभिमान के लिए, अपने हक के लिए आपको खुद लड़ना पड़ेगा। इसलिए इनके आंदोलन का नाम था स्वाभिमान आंदोलन। तो याद रखना है, स्वाभिमान आंदोलन किसने चलाया? रामास्वामी नायकर जी ने चलाया। तो इन्होंने स्वाभिमान आंदोलन शुरू किया कि अछूतों को अपने स्वाभिमान के लिए खुद लड़ना पड़ेगा, उनको अपनी लड़ाई खुद लड़नी पड़ेगी, कोई नहीं उनको उनके अधिकार देने वाला। उनके अनुसार जो मूल तमिल व द्रविड़ संस्कृति के असली वाहक हैं वो अछूत लोग ही हैं। यहाँ की जो असली संस्कृति है वो अछूतों की है। जो तर्क दिए थे ज्योतिराव फुले जी ने, लगभग लगभग वही तर्क नायकर जी ने दिए। इन्होंने कहा कि ये जो यहाँ की असली तमिल व द्रविड़ संस्कृति है उसके वाहक अछूत ही हैं और इनको ब्राह्मणों ने अपने अधीन कर रखा है। यहाँ पे देखिए रामास्वामी नायकर जी को बताया गया है। आगे बढ़ते हैं बच्चों, तो ये जो पेरियार थे इन्होंने हिंदू जितने भी वेद पुराण थे, धार्मिक ग्रंथ थे, जैसे कि मनुस्मृति, रामायण आदि, तो इनका विरोध किया। क्यों किया विरोध? क्योंकि इनका ये मानना था कि ब्राह्मण लोग है ना, इन्हीं ग्रंथों का सहारा लेकर के निचली जातियों पर अत्याचार करते हैं और निचली जातियों पर अपनी सत्ता बनाए रखते हैं। साथ ही महिलाओं पर भी पुरुषों का जो पुरुष जो प्रभुत्व स्थापित किया गया है वो इन्हीं धार्मिक ग्रंथों का सहारा लेकर किया गया है, इन्हीं पुस्तकों का सहारा लेकर किया गया है। तो हम देखते हैं कि ये महत्वपूर्ण समाज सुधारक आए, तो ऐसे नहीं है कि इन नेताओं के विचारों को समाज ने आसानी से स्वीकार कर लिया, ऐसा नहीं था, बल्कि जो राष्ट्रवादी नेता थे वो लोग भी सोचने पे मजबूर हुए और जो कट्टर आ, हम कहें रूढ़िवादी जो हिंदू समाज था, उन्होंने इन विचारों का, ये जो नए नए विचार समाज में निकल के आ रहे थे समाज सुधारकों के, तो इनके विचारों का विरोध किया। इसी क्रम में हम देखते हैं कि रूढ़िवादी हिंदू समाज ने खुद की भी संस्थाएं स्थापित कर दी। उन्होंने उत्तर में सनातन धर्म सभा की स्थापना की, भारत धर्म महामंडल की स्थापना की और बंगाल में एक और संस्था स्थापित की, ब्राह्मण सभा। और इन संगठनों के जरिए ये जो नए नए विचार समाज में आ रहे थे कि दलितों को भी बराबर अधिकार है और ये जो ग्रंथ हैं, धार्मिक ग्रंथ, इनमें गलत लिखा गया है, तो इन्होंने इन विचारों का अस्वीकृत कर दिया और ये पूरी कोशिश की, पुरजोर कोशिश की इन रूढ़िवादी हिंदू समाज के लोगों ने कि अब तक का जो जातीय व्यवस्था चली आ रही है कि स्वर्ण जाति ही श्रेष्ठ रहेगी, वो व्यवस्था बनी रहे। यानी समाज सुधारक कोशिश कर रहे हैं दलितों की स्थिति में सुधार हो, लेकिन रूढ़िवादी जो लोग हैं वो उनके विचारों को बढ़ने नहीं देते। सिंपल सी बात है, क्योंकि एक के विचार अलग हैं, दूसरे के विचार अलग हैं। तो इन्होंने जातीय ऊंच नीच को बनाए रखने की बात कही रूढ़िवादी हिंदू समाज के लोगों ने। अब हमारी बुक में कुछ और ऐसे संगठन बताए गए हैं, व्यक्तित्व बताए गए हैं जिन्होंने कि समाज सुधार के लिए कार्य किया। तो संक्षिप्त में एक बार परिचय प्राप्त कर लेते हैं। इसमें महत्वपूर्ण नाम लिया जाता है ब्रह्मो समाज का, जिसके एक एक महत्वपूर्ण संस्थापक केशव चंद्र सेन जी भी थे। और ब्रह्मो समाज ने मूर्ति पूजा का बलि प्रथा आदि का विरोध किया और हिंदू धर्म व अन्य जितने भी धर्म थे उनकी जो अतार्किक बातें थी उनका विरोध किया। इसी तरह से नाम लिया जाता है हेनरी लुई विवियन डेरोजियो का, जो कि कलकत्ता में अध्यापक थे और इन्होंने अपने शिष्यों को तैयार किया कि वो नए नए जो वैज्ञानिक आविष्कार हैं, विचार हैं, उनको अपनाएं। इसी क्रम में उन्होंने यंग बंगाल मूवमेंट शुरू किया, जिसमें उनके विद्यार्थियों ने परंपरागत जितनी भी अंधविश्वास थे, रीति रिवाज थे, उन पर उंगली उठाई और महिलाओं के लिए शिक्षा की मांग की। ये देखिए यहाँ पे डेरोजियो को बताया गया है। अब आगे देखते हैं रामकृष्ण मिशन और विवेकानंद। विवेकानंद जी का नाम कौन नहीं जानता है। अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में विश्व धर्म संसद में उन्होंने जिस तरह से भाषण दिया, पूरे वैश्विक समुदाय में भारतीय धर्म की पताका को फहराया, उसे कौन नहीं जानता। उनके भाषण, उनके विचारों को सुनकर ही न्यूयॉर्क हेराल्ड ने कहा था कि भारत जैसे विद्वान देश में ईसाई प्रचारकों को भेजना या धर्म प्रचारकों को भेजना कितनी मूर्खता की बात है। तो इन्होंने अपने गुरु के नाम पर रामकृष्ण मिशन की स्थापना की और इनके बचपन का नाम नरेंद्र नाथ दत्त था और इन्होंने अपने गुरु की शिक्षा को संपूर्ण विश्व में प्रसारित किया। तो स्वामी विवेकानंद जी, ठीक है, युवा दिवस के नाम से भी हम मनाते हैं, कैरियर डे सेलिब्रेट करते हैं। प्रार्थना समाज का नाम भी इस क्रम में बहुत ही महत्वपूर्णता से लिया जाता है। यहाँ पे देखिए आत्माराम पांडुरंग संस्थापक, तो अठारह सौ सड़सठ में मुंबई में स्थापित हुआ। इसने भी जातीय आधार पे जो भेदभाव थे, जातिगत जो बंधन थे, उसको समाप्ति का प्रयास किया। बाल विवाह के उन्मूलन के लिए भी प्रयास किया, महिला शिक्षा को प्रोत्साहन दिया, विधवा विवाह पर लगे प्रतिबंधों के खिलाफ आवाज उठाई। तो ये सारे कार्य में प्रार्थना समाज ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। यानी समाज, यानी पूरे भारत के अलग अलग हिस्से में, बंगाल में, महाराष्ट्र में, पंजाब में, अलग अलग हिस्सों में चेतना समाज में आ रही थी, नए नए समाज सुधारक सामने आ रहे थे, नए नए संगठन सामने आ रहे थे, जिनके बारे में आप अपनी उच्च कक्षाओं में और अच्छे से विस्तारपूर्वक जानेंगे। इसी क्रम में एक वेद समाज भी स्थापित हुआ अठारह में मद्रास दक्षिणी जो क्षेत्र है वहाँ पर। इसने भी जातीय भेदभाव समाप्ति, विधवा विवाह, महिला शिक्षा को प्रोत्साहित करने के लिए कार्य किए। ठीक है, तो ये सारे कार्य किए गए। और अलीगढ़ आंदोलन जो कि सर सैयद अहमद खान के द्वारा चलाया गया था, तो इन्होंने Mohammad Orient Anglo Oriental College की स्थापना की, जो कि आगे चलकर अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के नाम से जाना गया। अठारह में इन्होंने स्थापना की।
और इन्होंने कोशिश की कि जो मुस्लिम वर्ग है, मुस्लिम समुदाय के लोग हैं, उनको पश्चिमी विज्ञान के साथ ही सभी विषयों की आधुनिक शिक्षा प्रदान की जा सके, जिससे कि ये जो मुस्लिम समुदाय के लोग हैं, ये भी वैज्ञानिक चिंतन कर सके और समाज की कुरीतियों को मिटाने में सहायक हो सके। इसी तरह से सिंह सभा आंदोलन, जो कि सिखों के सुधारवादी संगठन के द्वारा चलाया गया, तो सिखों के सुधारवादी संगठन के रूप में सिंह सभाओं की स्थापना अठारह में अमृतसर में शुरू हुई, बाद में लाहौर में भी इसकी स्थापना की गई। तो इन सभाओं ने सिख धर्म को अंधविश्वास और जातीय भेदभावों से मुक्त करने का प्रयास किया, यानी अलग अलग जो समुदाय के लोग थे उनमें नए नए समाज सुधारक सामने आ रहे थे। यहाँ देखिए अमृतसर के खालसा खालसा कॉलेज को बताया गया है, जो कि अठारह सौ बानवे में सिख सभा आंदोलन के नेताओं के द्वारा ही स्थापित किया गया था। तो बच्चों बहुत ही इंटरेस्टिंग है, एक बार नहीं समझ में आए दोबारा से वीडियो देख लेना। कुछ महत्वपूर्ण समाज सुधारक है जिनमें हमने ज्योतिराव फुले को देखा, इसके अलावा पेरियार को देखा, है ना। अलग अलग जो संस्थाएं थी, ब्रह्म समाज है, आत्मीय सभा है, इन सब के कार्य को समझा। तो अच्छे से इसका अभ्यास करना है। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर के साथ। धन्यवाद।